मेलकम प्रेंटिस आज है 20 सितंबर 2021 राज़ते संस्क्रन देनिक जागरन से सम्मंदित जितना भी इनपोर्टेंट निउज है 20 सितंबर के सारे निउज को हम लोग इस वीडियो में डिसकस करेंगे और सभी परिछाओं के लिए सारे निउज इनपोर्टेंट है ठीक है तो पह पहले पंजाब के सियम कौन थे तो अमरिंदर सिंग थे ठीक है अमरिंदर सिंग अमरिंदर सिंग इनके द्वारा इस्तिफा दे दिया गया है और इस्तिफा किसे सोपा गया तो बनवारी लाल पुरोहित को बनवारी लाल पुरोहित कौन है तो यह पंजाब के राजपाल है तो जो नए CM कौन बनेगे जो नए CM बनेगे रंजीत सी चन्नी जो है पंजाब के अब नए CM बनेगे इनको आज सपत दिलाए जाएगा 11 बजे बनबारी लाल प्रोहित के द्वारा साथ में आपको याद रखना है कि जो अमरिंदर सिंग है इनके बारे में आद रखेगा है कैप्टेन अमरिंदर सिंग जो है कारकाल पूरा नहीं कर पाने वाले ये पंजाब के बार में मुख मंत्री है नोट कर लिजेगा इनपोर्टेंट है ठीक है उसके बाद जो पंजाब पंजब के राजधानी कहा पर है तो चंडी गल आपके पंजब की राजधानी है चंडी गल ठीक है उसके बाद जो पंजब है ये पंजब इसका गठन कब होता है, तो इसका गठन होता है, एक नमंबर, एक नमंबर 1966 को ठीक है, एक नमंबर 1966 को इसका गठन होता है, और पंजाब के विधान स्वामी कितने सीट हैं, तो 117 हैं, और रास स्वामी साथ हैं, और लोक स्वामी 13 सीट हैं, ठीक है, उसके बाद जो पंजाब की जो सीमा है किन किन राजियों से लगती है तो सबसे पहले आपको याद राखना है कि पंजाब की सीमा जो है एक अंतरास्टिय देश्ट पाकिस्तान से लगती है ठीक है पाकिस्तान से लगती है पहला हो गया दुसरा आपको याद राखना है कि राजस्थान हर्याना और जम जम्मु कास्मिर, इसे नोट कर लीजिएगा, उसके बाद आपको नोट करना है कि पाकिस्तान के सीमा जो है भरत के किंकिल राजियों से लगती है. तो पहला है गुजरात, दुसरा है राजस्तान, तिसरा है पंजाब, चौटा है जम्मू कास्मिर, एक केंद सासित प्रदेश हैं, और पाचमा है लद्दाक ठीक है, लद्दाक इसके भी सीमा, लगती है पकिस्तान से इतना आप सिवी को याद रखना है ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट न्यूज है, अदालत में अस्थगन से हम पर पढ़ रहा अनावस्यक बोज सुप्रीम कोट के द्वरा बोला गया, तो सुप्रीम कोट के बरतमान में मुखने आधिस कोंन है, तो एन्वी रमना है, ठीक है, एन्वी रमना है, ये किस नमर के हैं, तो अड़तलिस म थी में है, तो आटकिल शीयतर में इसे नोट कर लिजेगा, उसके बाद सुलिसेटर जनरल अफ इंडिया कोन है, तो तुसार महता है, साथ में राश्टी हरित नयाधिकरन, येन्जीटी, ठीक है, येन्जीटी, नेशनल ग्रीन ट्रिबुनल, इसके अध्यज कोन है, तो बनाया उत्रप्रदेश को देश में नम्मर हुआ जो अब की उत्रप्रदेश के मुखमंत्री हैं योगी आदित नात के द्वारा ये बोला गया है तो इनके द्वारा जो घोसना पत्र जारी किया गया है चुनाव के लिए तो हमारे लिए इंपोर्टेंट नहीं हमारे लिए जो भी उत्र परदेश के CM कोंने, योगी आदितनात और राजपाल कोंने, अनन्दी बेन पतेल, जो अनन्दी बेन पतेल हैं गुजरात की मुखमंत्री भी रह चुकी हैं, साथ में उत्र परदेश के बारे में याद रखना है कि पेपर लेस, बजट पेस करने वाला पहला रा कानपूर उत्तर प्रदेश में उसके बाद आपको याद रखना है कि जो उत्तर प्रदेश इसकी राजधानी कहां पर है तो लखनावर इसकी राजधानी है और कितने जिले उत्तर प्रदेश में तो 75 जिले हैं और लोग सवा के कितने सीटे हैं तो लोग सभा के आपके 80 सीटे हैं, और राज सभा कितनी सीटे हैं, तो राज सभा की 31 सीटे हैं, उसके बाद बिधान सभा की कितनी सीटे हैं, 403 सीटे हैं, और बिधान परिशत के 100 सीटे हैं, ठीक है, 100 सीटे हैं, स्थाथ में आपको याद रखना है, जो उत्रपरदेश है, इसकी सीमा किन-किन राज्यों से लगती है, इन्पॉरिटन्ट ही है, तो सबसे पहले आपको हिमाचल पर्दिस, ठीक है, उसके बाद उत्राखंड, उसके बाद हर्याना, ठीक है, देली, केंचास्थित प्रदिससे, देली से भी लगती है, उसके बाद राजस्थान, मदपर्देश, 36 गड़, ठीक है, 36 गड़, बिहार, और एक अंतराश्टी सीमा लगती है निपाल से ठीक है, निपाल से इतना अपसिवी को याद रखना है ठीक है सरकार का संबाद जरूरी बेंकईया नाइडो, तो भारत के उपर राश्टपती हैं बेंकईया नाइडो, साथ में बेंकईया नाइडो ने बोला कि राश्टपती ने तीन किर्सी सुधारो कानूनों की बकालत की और इनके द्वारा तरक दिया गया कि अठल विहारी, बाज़ भी लाल भी जो चाहते थे कि किसान जो है कहें भी अपना फसल बेच सके किसी भी मंडी में जाके अपना फसल बेच सके तो में जानना है जो अटल बिहारी बाज़ पही है इनका जनम कहां पर हुआ था तो मद परदेश में इनका जनम हुआ था और कब हुआ था पचीस चौधरी चरहन्सिंग जो है ये भी आपके भारत के पर्धान मंतरी रहते है तो कब से कब कब तक रहते हैं तो 1979 से 1980 तक ठीक है तो एक वार आपके भारत के प्रदानमंत्री रहते हैं उसके बाद नीचे हैं देविलाल ठीक है जो देविलाल है इनको बोला जाता है ताऊ देविलाल या हर्याना करए हैं और इनके बारे में याद रखिएगा कि जो बंकया नेड़ू है राजसभा के हैं तो जो राजसभा के सभापती कौन होते हैं तो जो उप राजसभा के सभापती होते हैं तो अभी कौन है तो सिरी अम बंकया नेड़ू है उसके बाद आपको याद रखना है कि उप सभापती बरतमान में राजसभा के कौन है तो ह यहों सचीव है साथ में नेता बीपच के नेता कौन रासवा में तो मलका अरजुन खड़ गए हैं औह Butter इतना point आपको लिख लेना है उसके बाद next है कि मोटे अनाज का परमुख उत्पादक देश बनता जा रहा है भारत ये तोमर के द्वारा बोला गया है तोमर कोन है तोमर हमारे क्रिश्ची मंत्री है ठीक है इसमें आपको याद रखना है कि United Nation United Nation ने अंतरास्टी मोटे अनाज बरस किस बरस घोशित किया है ये फलो उवम सब्जीय का अंतरास्टी बरस घोशित किया गया है 2022 को क्या गोशित किया गया है United Nation के दोवरा तो आपको याद रखना है कि मतस एवं एकवा कल्चर वर्स गोशित किया गया है United Nation के दोवरा 2022 को इतना आप से भी को याद रखना है ठी Next New Jay की अब स्वेदेशी कमपनिया बनाएंगी satellite ले जाने वाले rocket इसका पहले क्या था कि सिर्फ जो rocket बनाती थी इस रो बनाती थी ठीक है सिर्फ रोके इस रो बनाती थी लेकिन अबimize अब भारत सरकार ने निरनय लिया है कि जो private player है वो भी मेदान में आब है जैसे कि अमिरिका में आप देख रहे हैं Space X कितना आगे चला गया है उसे नासा का सपोर्ट है उसी परकार से भारत भी चाहता है कि private player आबे और इस तो जो है और भी काम देखे तो इसमें आपको याद रखना है कि जो बोला गया है कि जो private player है वे GSLV Mark 3 और PSLV develop करेंगे GSLV Mark 3 का full form क्या होता है लांच बेकल जबकि जो PSLV इसका full form क्या होता है इसमें आपको याद रखना है जो private player होंगे इसमें Vail है जो बेल सरकारी कमपनी है और इसमें और बी private player है इसमें सामिल होंगे इसे में आपको याद रखना है कि ISRO ISRO के बारे में आपको याद रखना है जो ISRO है इसका full form क्या होता है तो Indian Space Research Organization इसका full form होता है और इसके स्थापना कब की गई थी तो 15 अगस्ट 1969 को 15 अगस्ट 1969 को इसके स्थापना की गई थी इसका headquarter कहां पर है साथ में आपको याद रखना है कि जो ISRO अपना satellite कहां से launch करता है तो 37 धवन अंत्रीच केंदर स्री हरी कोटा से 37 37 धवन अंत्रीच केंदर स्री हरी कोटा आंधर परदेश से उसके बाद आपको याद रखना है कि 37 बरतमाल में ISRO की अधियाच है ठीक है उसके बाद आपको याद रखना है कि भारत का पहला उपगरा कौन है तो भारत का जो पहला उपगरा है आरभट है इसे नोट कर लेज़ेगा important है आरभट है और किस देश के सहीयोग से launch किया गया था तो सोबियत संके सहीयोग से launch किया गया था और कब launch किया गया था तो 19 अप्रेल 1975 को 19 अप्रेल 1975 को इतना आप सुब को याद रखना है ठीक है उसके बाद next news है CDS बनने के बाद पहली बिदेश यातरा पर रूस जाएंगे जनरल रावत जो ये लाइन है पहला कि CDS बनने के बाद पहली बिदेश यातरा पर रूस जाएंगे जनरल तो अपसे जनरल रावत ये कोशन पूछा जाएगा कि जब विपिन रावत CDS बने तो इनकी पहली कौन सी देश का दोरा रहा तो रसिया का दोरा रहा रूस का दोरा रहा और किसलिए जा रहा है तो जो ESCO ये संगाई सहयोग संगठन है जिसमें आठ मेंबर है इनके जो समकच हैं CDS हैं बाकि जो आठ कंट्री हैं उनके CDS से मिलने के लिए जा रहा है भारत के CDS जनरल विपिन रावत हैं इनकी निवक्ति कब हुई थी तो 31 December 2019 को इनकी निवक्ति की गई थी इतना आप सभी को याद रखना है ठीक है उसके बाद next news देखी बंगाल में ढगई समयधानिक बेवर्स था राजपाल तो राजपाल कौन है बंगाल के तो बंगाल के जो राजपाल है राजपाल किस अनुछेत के तहट लगाए जाते हैं तो आटकिल 356 के तहट जो है राज में राजपाती सासन लगाए जाते हैं और कारण क्या होता है तो अगर राजपाल राशपाल को संस्तुति दे कि राज में जो है समयधानिक तंत्र बिफल हो गया मतलब जो समयधानिक संस्ताय है समयधान के हिसाब से काम नहीं कर रही है तो राशपाती जो है आटकिल 356 के तहट राज में राशपाती सासन लगा सकते हैं ठीक है उसके बाद आपको याद रखना है जो हैंपर बिवाद है बिवाद किस चीज के लिए तो हमें देखना है बित आयोग तो बित आयोग क्या है तो जो बित आयोग है एक समयधानिक निका है दिख लिजेगा एकजामें पूछा जाता है कि जो बित आयोग क्या है समयधानिक है कानूनी है क्या है तो जो बित आयोग है उसका दाई तो क्या होता है तो जो बित आयोग होता है उसका काम होता है कि संग एबं राज्यों की बितिय इस्तिति का मुल्यांकन करना संग और राज्यों के बितिय इस्तिति का मुल्यांकन करना ठीक है उनके बीच करों की बटवारे की संस्तुति करना अस्टेट एवं सिंटर के बीच जो है करो के बटबारे की संस्तुति करना तथा राजियों के बीच इन करो के बितरन हेतू सिध्धानतों का निरधारन करना बीत आयोग का काम होता है ठीक है उसके बाद आपको याद राखना है कि जो पर्थम बीत आयोग है इसकी गठन कब क की गई थी जो बित आयोग होता है उसका गठन किसके द्वारा किया जाता है तो भारत के राश्पती के द्वारा ठीक है भारत के राश्पती के द्वारा बरतमान में पंदर में बित आयोग का गठन कब किया गया तो 27 नमबर 27 नमबर 2017 को ठीक है अज पंदर में बित आयोग के अध्याच कोने तो एनके सिंग है एनके सिंग है ठीक है जो बित आयोग के अध्याच होता है उसकी नियुक्ति किसके दुबरा की जाती है तो भारत के राश्पति के दुबरा इसकी नियुक्ति की जाती है उसके बाद आपको याद रखना है कि भारतिय समिधान के आठकिल भारतिय समिधान के आठकिल 243 आई 243 आई तथा 243 बाई ठीक है मैं आयोक के गठन के लिए दी गई बिवस्था अनुसार राजबित आयोक का प्रतेक पांच बरस में जो है राजपाल के द्वारा गठन किया जाएगा इस बात को ध्यान रखना है फिर से बूल देते हैं 243 आई और 243 बाई के तहट जो है राजबित आयोक का गठन जो है प्रतेक पांच वर्स पर सम्मंदित राजपाल के द्वारा किया जाएगा ठीक है इस बात को आपको ध्यान रखना के नोट कर लिजे का important point है जो राजबित आयोक है उसका परमुख काम क्या होता है तो पंचायतो तथा नगरपालिकाओं की बितिये इस्तिती की समिच्छा करना ठीक है बितिये इस्तिती की समिच्छा करना और कितना आपके राज और जो आपके नगर निगह में कितने पैसे दिये जाएंगे उसका खाका भी तैयार करना काम है राजबित आयोक के इतना आपसे भी को ध्यान रखना है और बंगाल के जो राजपाल है उसे देख चुके हैं हम लोग की जगदीश धन खड़ है ठीक है उसके बाद नेक्स नुज देखी भारत में करोना के 30,773 नए मामले कल आया है ठीक है इसमें आपको ध्यान रखना की कल तीका कितना लगाया गया तो कल तीका जो आपकी 85,000,000 तीका लगाया गया और भारत में जो मिर्दूदर कितना है तो 1.33% मिर्दूदर है और ठीक होने वाली के दर कितना है तो 97.68 फिसद है ठीक है भारत में अभी तक क्रोना से कुल कितने मौते हो चुकी है तो 4,444,888 मौते हो चुकी है भारत में क्रोना से QAD Q-U-A-D जो quiet है इसका full form क्या होता है तो पहले इसका full form देख लिजिए Quadilateral Security Dialogue इसका full form होता है जो quiet है इसकी स्थापना के विचार सुरपरतम किसके द्वारा दिया गया था तो सिंजय आबे जो जपान की प्रधान मंत्री थे उनके द्वारा दिया गया था और कब दिया गया था 2007 में लेकिन जब Australia इसमें सामिल नहीं हुआ तो जो quiet है थंड़े वस्ते में चला गया लेकिन जो quiet है फिर अस्तित में कब आता है तो 2017 में जो है quiet अस्तित में आता है और quiet में कितने country हैं तो quiet में चार country है अमिर्का है अस्तेलिया है भारत है और जपान है ठीक है उसके बारे में आप लोग याद रखेगा दिखें में ली quiet बोला जाता है कि जो चाइना है उसके विरुद में बनाया गया है उसके बाद आपको याद रखना है कि जो quiet है quiet के जो member है इनका बहुत बड़ा बेपार जो है चाइना के साथ में होता है इसे आप लोग पढ़ लीजेगा हम लोग एक साइड तो चाइना का बिरुद करना चाहते हैं और दूसरी साइड हम चाइना से बेपार भी करना चाहते हैं तो दोनों एक साथ संभव नहीं है, ठीक है, उसके बाद यहाँ पर दिया गया है कि नाटो और क्वार्ड के बीच में तुलना किया गया है, तो इसे जरूर पढ़िए, एक साथ दिया गया है नाटो, ठीक है, यह सांस्कृति ग्रूप से समान पच्मी देशों का रननीतिक ग क्वार्ड के बारे में देख लिजीं कि क्वार्ड के सदस्त देशों के बीच बहुत ज्यादा संस्कृतिक समानता नहीं है, जबकि जो नाटो था उसमें समानता था, चीन से साजा खत्रे जैसी कोई असपस्ट तस्बीर इन देशों के बीच नहीं है, जबकि यहाँ पर र कि एक साइड आप चाहिएगा चाइना से हम बेपार भी करें, दूसरी साइड चाहिएगा कि हम चाइना को नीचे भी करें तो संभब नहीं है, आप एक बार में एक ही काम कर पाईएगा, जिससे हम लोग बोलते हैं ने कि एगर आप पढ़ रहे हैं तो सिर्फ पढ़ ये, इन पालका है, उस पर थोड़ा बोज कम किया जाए, लेकिन आप अभी लगतार नीज में सुन भी रहे होंगे, अगर आप मेरे साथ पेपर डिसकसन करते हैं, तो आप कोई भी नीज जो नीज वाता है, उससे अनभीग नहीं रहे हैं तो हम लोगों ने क्या बताया था कि जो ट अधिकरन बोला जाता है ट्रिबुनल को, तो ट्रिबुनल है आपके एक अरध नियाइक संस्ता है, इससे नोट कर लीजेएगा इंपोर्टेंट है, परशास्थनिक एवं कर समंधी बीबादों को हल करने के लिए ट्रिबुनल का गठन किया जाता है समिधान में जो है ट्रिबुनल का उले किया गया है और किस आठकिल में ट्रिबुनल का उले किया गया है तो आठकिल आठकिल 323A में जो है ट्रिबुनल का उले किया गया है इसमें बताया गया है आठकिल 323A में कि प्रसास्निक अधिकार्णों से संबंधित जो है ट्रीबुनल की नियुक्ति की जा सकते हैं जहां पर प्रसास्निक काम देखा जाएगा ट्रीबुनलों के द्वारा उसके बाद है कि जो आठकिल 323-2 इसमें बोला गया कि ट्रीबुनल को गठन जो है और भी मामले के लिए क कर सकते हैं ताकि जो जल्दी सा जो हमारे जंता है जो केस करती है उनको जल्दी सा नियाए मिल सके ठीक है सात में आपको ध्यान डखनां की लेकिन सरकार क्या कर रही है कि ट्रीबुनल में हम noirちゃん करें कि केस कम हो जाượng करी कि करम्सारी की कर केस कम होन के की बजाए लगतार हमारे जो कोटें उहां पर केस बढ़ती चली जाएगी एक तो ऐसा ही हमारे कोट की जो कोट है उन पर बहुत ज्यादा केसों का दवाव है ठीक है उसके बाद नेक्स्ट देखिए भारतिय अर्थ विवस्था मजबूत आता रहेगा विदेशी निवेस नि वर्सों में जो है बिदेशी निवेस को ने 10.50 ला कलोर का निवेस भारत के एक्विटी बजार में किया है इसमें से जो है 70,000 कलोर का निवेस सिर्फ बीत वर्स 2021 में किया गया इसन नोट कर सकते हैं इंपोरेंट पॉइंट है उसके बाद नेक्स्ट है कि स्रम पोटल पर ए उस्रम पोटल यह है क्या तो जो असंगठित छेतर में काम करते हैं उनका सरकार का लाचा डाटा तैयार करना जो भी बेक्ती असंगठित छेतर में काम करते हैं सरकार का उद्देश है कि उनका डाटा सरकार के पास उपलब दो ठीक है अभी तेक जो है एक क्रोर से अधिक स् रस्थितियों में जो है इन मजदूरों को सरकार सीधे खाते में पैसे डाल सके चाहे कुछ और तरीके से मदद कर सके फिलहाल जो है सरकार जो भी ब्यक्ति सरम पोटल पर अगर रेजिस्टेशन करा रहे हैं तो उनको 2 लाग का इंसुरेंस दिया जा रहा है उनको 2 लाग का ब आर्थिक सरवेक अनुसार जो है 38 कलोर जो लोग है असंगठित छेतर में कार करते हैं ठीक है असंगठित छेतर में काम करते हैं उसके बाद नेक्स्ट है कि दिल्ली मुंबई एक्सप्रेस वे से हर महने जो है मिलेगा डेल हजार क्रोड का टोल ये किसके द्वरा बोला गया नितिन गटकरी के द्वारा बोला गया है नितिन गटकरी कौन है तो केंद्रिय सलक परिवहन एवंबरास्टिय राजमार्ग मंत्री है इनके द्वारा आप लोग को कमेंट बॉक्स में बताना है कि जो दिल्ली मुंबई एक्सप्रेस वे हाइवे है किस देश के सहीयोग से बन ible कमेंट करके जो बताइएगा कि जो दिल्ली मुंबई एक्सप्रेस वे हाइवे है कितने राज्यों से होकर गुजत रहेगा कितने राज्यों से होकर गुजत रहेगा ठीक है उसके बात है तो next है तो बाग सणलचन छेत्र के मानता और किसके दवारा कंजरवेशन, SCO ताइगर अस्टेंडर की मानता दे जाती है नोट कर लीज़ेगा इनपोर्टेंट है तो वर्ल्ड वाई फंड फॉर नेचर के दवारा और 17 मुख माप डंडों के अधार पर यहाँ पर माप डंड लिखा गया इसे अपलोप नोट कर लीज़ेगा तो भारत में जो है भारत में 14 ताइगर रिजब को जो है कंजरवेशन, SCO ताइगर की ताइगर अस्टेंडर की मानता दी गई है तो उसे नोट कर लीज़ेगा 14 कौन कौन है तो असम की मानस काजी रंगा और उरांग है मधपर्देश के सत्पूरा काना पन्ना ताइगर रिजब है उसके बाद महरास्ट के पेंच है और बिहार के बालमिकी ताइगर रिजब है उत्रपर्देश के दुधवा है और बंगाल के सुन्धरबन है केरल के प्रम्भी कुलम है और करनाटक के बांदिपूर टाइगर रिजब और तमिल नाडू के मदे मलाई और अन्ना मलाई टाइगर रिजब सामिल है ठीक है और असम के तीन पार्कों को भी मानता मिल सकती है तो हो जाएगा आप कितना 14 और 3 17 हो जाएगे ठीक है इसे नोट कर लिजएगा ये पॉइंट भी जो माप डंट है ये भी और किसके दोरा मानता दिया जाता है ठीक है तो नेक्स निव जे पान संकट पेज से है इसमें पहला निव जे की अफगानिस्तान के हलात पर जैसंकर सौधी बिदेश मंतरी के बीच बाचित होगी तो एस जे संकर भारत के बिदेश मंतरी है और सौधी अरब के जो बिदेश मंतरी है उनके बीच में बाचित होगा ठीक है जो सौधी अरब के बिदेश मंतरी है इनका दिल्ली दोरा हुआ है ठीक है भारत आया है उसके बाद नेक्स्ट है कि अफगानिस्तान में आगे निवेस पर परदान मंतरी करेंगे फैसला नितिन गटकरी के द्वारा बोला गया है कि भारत अब निवेस अफगानिस्तान में करेगा कि नहीं करेगा उसका फैसला भारत की परदान मंतरी करेंगे उसके बाद next है कि काबूल में मेयर ने काम करने वाली महलाओं पर लगाई रोक एक ची आपको हम बताते हैं कि कम से कम हमारी जो जनसंख्या में महलाओं कितनी होगी कम से कम तो 48-49 परसेंट तो होंगी उससे तो कम नहीं होगी ठीक है अगर 48-49 परसेंट लोगों को आप घर मे इठा दोगे, काम करने नहीं बोलोगे तो GDP पर क्या सर पढ़ेगा? GDP पर तो पढ़ेगा जो फेमिली होता है, फेमिली पर भी एकनोमिकली परभाव पढ़ेगा और जो पूरसों हैं उन पर दवाब ज़्यादा आ जाएगा तो जो महलाओं हैं जो अगर काम करने लाइक हैं उसके बाद नेक्स्ट है कि तालिबान ने अफगान मानमाधिकार परिशत के ओफिस पर किया कबजा नेक्स्ट है कि G7 सम्मिलन में बनी थी हिंद परसांद छेतर के लिए नए गड़बंधन की योजना और इसमें बोला यह जा रहा है कि जो अभी सम्मिलन आप कहा है अस्टेलिया ठीक है अस्टेलिया यूके और यूजना तो जो आकस है जो आकस है आकस की योजना जो है G7 जब सम्मिलन हुई थी उसी में बन चुकी थी और उसमें जो आपके फ्रांस के राश्टपती थे इम्मोन्यल मैकरोन उनको भनक तक नहीं लगा था इस आठकेल में इसी चीज़ की बात की जा रही है बाकि कुछ लिखा होगा इसमें गया नहीं है ठीक है नेक्स्ट है कि नेपाली पियम देवा ने समिधान की रच्छा का किया आहवान जो नेपाल के प्रधान मंत्रियं उनका पुरा नाम क्या है तो सेर बहादूर देवा इनका पुरा नाम है जो नेपाल है नेपाल की राश्पती का नाम क्या है तो बिद्या देवी भंडारी नाम है जो नेपाल के समिधान है कब लागू हुआ था इन्पोर्टेंट पॉइंट है यह तो 19 सितमबर 2015 को जो है नेपाल का समिधान लागू हुआ था उसके बाद आपको याद रखना है कि नेपाल से भारत के किनकिन राजों की सीमा लगती है तो उत्राखंड ठीक है उत्तरपरदेश बिहार ठीक है उसके बाद आपके बेस्ट बंगाल बेस्ट बंगाल ठीक है पच्छी मंगाल और उसके बाद आपके सिक्किम ठीक है सिक्किम की सीमा लगती है जो लंबी सीमा किस की लगती है नेपाल से तो बिहार की सीमा लगती है इसे नोट कर लीजेगा इंपोर्टन्ट है उसके बाद नेक्स है कि अमिरका में करोना संकर्मन से रोज हो रही है ऑऊसत 2000 लोग की मौत तो इसका मतलब तो खेल से सम्बंदित नियुजे की कलका जो आपके IPL का मैच था मुंबई इंडियन्स और चन्नाई सूपर किंग्स के बीच में तो चन्नाई सूपर किंग्स ने मुंबई इंडियन्स को हरा दिया है और जो टेबल तालिका है उसमें सूपर किंग्स नमबर वन पर बना गरल्स टीम ने रग्बी सेवर्स चंपियंशिप 2021 में जो है रज़त पदक जीता है और इसका अयोजन कहां पर किया गया था तो उजबेकिस्तान की राजधानी तासकंद में इसका अयोजन किया गया था और भारतिय टीम किस से हार गई तो UAE United Arab Emirat सौधी Arab Emirat से हार गई ठीक है तो ये बड़ा न्यूजे इसे नोट कर लिजेगा आप लोग उसके बाद खेल से समंधित कोई भी बड़ा न्यूज नहीं है नेक्स न्यूजे की अंतरास्टे फिल्म महोच सव कान की हुई थी सुरुवात जो कान महोच सव होती इसके सुरुवात आज ही के दिन हुई थी 1946 में आज ही फ्रांस में पहला कान फिल्म फेस्टिवल शुरु हुआ था हर साल आयोजित होने बाले इस कारिकरम में दुनिया भर की चुनेंदा फिल्में दिखाई जाती है सुर्वात में जो है 21 देसों की फिल्म दिखाई गई नीचा नगर पहली भारती फिल्म थी जिसे कान में अवार्ड मिला है उसके बाद नेक्स्ट है कि ब्रिटेन के बेग्यान को ने उगाए 200 साल पुराने बीज तो इसे पढ़ लिजेगा उसके बाद नेक्स्ट है इंपोर्टेन ने उजए कि तीन दिनों की अंतरिच सैर करें सुरचित लोटे परियतक तो इनका नाम आपको याद रखना है इनका नाम क्या है इनका नाम है इनका नाम लिख लिजेगा इसाका जिरेड मैन यह है आपके इसाका जिरेड मैन उसके बाद है सियान प्रोक्टर सियान प्रोक्टर हैली आरसिन नाक्स उसके बाद लास्ट ब खलोरीडा जो टर्ट है उहाँ पर इन लोगों ने सुरच्छित लेंड किया है ठीक है तो उसके बाद नीचे बच्चों के नीन से लेकर रहसतर तो आप लोग इसे पढ़ लिजेगा उसके बाद कोई इन पोटेंट नीज है नहीं और नीचे आपके है खट्टी में ठीक ख़